हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आप लोगों का वेलकम है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आप सभी को राधे राधे, जय श्री श्याम। और अभी मैंने बर्फ़ डाली थी तो ये कटोरा रखा हुआ था और ऊपर बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। मेरे फेस पे तो ना गर्मी की वजह से बहुत सारे दाने निकल आए। वैसे भी ना गर्मियों में मेरे फेस पे ना पिंपल निकल ही जाते हैं, तो मेरे तो काफ़ी सारे पिंपल निकल चुके हैं। किस किस की गर्मियों में पिंपल्स निकलती हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो पूरे फेस पे निकल रहे हैं, छोटे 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 से निकल रहे हैं और ये ना दर्द बहुत करते हैं। तो खाना पीना मेरा हो चुका है। अब मैं जा रही थी स्टिचिंग करने के लिए, तो मैंने सोचा चलो आज मैं आप लोगों से थोड़ी सी बातें करती हूँ। चलिए। सो, मैंने पंखा बंद कर दिया है और इतनी गर्मी में पंखा बंद करके मैं इसलिए बात कर रही हूँ क्योंकि ना पंखा चलाने के बाद ना आवाज़ अच्छे से नहीं आती है, क्लियर तरीके से नहीं आती है। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आप लोग मेरे लिए ना लड़ाई लड़ते हो, तो प्लीज़ आप लोग मेरे लिए लड़ाई मत किया करो। आ, मैंने कई सारे अपने वीडियोस में देखा है कि कोई मुझे गलत बोल देता है तो आप लोग वहाँ पे जाके मेरे लिए लड़ाई लड़ते हो। बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो मेरे लिए एक भी बात गलत नहीं सुन सकते हैं, तो मैं उसके लिए आप उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बोलूँगी आपको कि आप मेरे सपोर्ट में रहते हो, हमेशा आप लोग मेरे लिए बोलते हो। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि जो मेरी फैमिली मेम्बर हैं वो इतने अच्छे हैं, अगर मुझे कोई गलत बोलता है तो आप लोग उसका वहाँ पे जाके जवाब देते हो। देखो एक है ना टोकरी होती है, अगर उसमें ना बहुत सारे अच्छे फल है ना तो एक दो सड़े गले फल तो होते ही हैं। तो कुछ ऐसे ही अगर मेरी फैमिली में इतने सारे अच्छे लोग हैं तो कुछ एक दो गलत लोग तो होते ही हैं, तो मुझे उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं बहुत सारे कमेंट्स है ना इग्नोर करती हूँ, बहुत सारे कमेंट। मेरे सारे सब्सक्राइबर हमेशा मेरे से ही बोलते हैं कि दी आप अपना काम करते रहो और आप है ना इन फालतू के कमेंट्स को इग्नोर किया करो। तो डियर सच बता रही हूँ, मैं बहुत सारे कमेंट्स इग्नोर करती हूँ। जब थोड़ा सा ऐसा लगता है कि मुझे इस कमेंट का रिप्लाई करना चाहिए मैं तभी रिप्लाई करती हूँ। और देखो अगर मैं इन इतनी सारी चीज़ों को अगर इग्नोर नहीं करूँगी तो फिर तो मैं यार जीना ही भूल जाऊँगी। और आप लोगों को पता है कि एक सिंगल मदर के लिए इतना जो लॉन्ग टाइम मैं काट के आ रही हूँ, मैंने कितनी सारी चीज़ों को इग्नोर किया होगा तभी मैं यहाँ तक पहुँची हूँ। अगर मैं सारी चीज़ों को दिल से लगा के बैठती है, सारी चीज़ों को माइंड पे ले लेती तो शायद मैं यहाँ तक नहीं आ सकती थी। तो मैं हमेशा इग्नोर ही करती हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी चीज़ का मुझे जवाब देना चाहिए तभी मैं जवाब देती हूँ। अभी मुझे जल्दी जल्दी में कुछ लोग ऐसे हैं मेरे कमेंट सॉरी मेरे सब्सक्राइबर हैं या वो हेटर हैं, क्योंकि देखो जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, हमारी खुशी में जो खुश होता है वो हमारा परिवार होता है, जो हमारी खुशी से दुखी होता है वो हमारा परिवार नहीं होता है। तो बहुत सारे ऐसे जो लोग हैं जो मेरी खुशी से शायद चिढ़ते हैं। कभी मैं कोई स्पॉन्सर वीडियो करती हूँ तो उसमें कमेंट्स बुरे बुरे करते हैं, पर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप करते रहिए।
आपकी सोच जैसी है, आपकी सोच वैसी ही रहेगी। मैं पहले भी आप लोगों से कई बार बोल चुकी हूँ कि हम किसी की सोच को नहीं बदल सकते हैं, किसी की सोच नहीं बदल सकते हैं तो हमें अपने आप को चेंज कर लेना चाहिए। और मैं जवाब भी पता है तभी देती हूँ जब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे यहाँ पे जवाब देना चाहिए। आ, कुछ टाइम से मेरे पीछे एक परविंदर कौर जी हैं, वो पड़ी हुई हैं, तो कई बार इन्होंने मेरे कई सब्सक्राइबरों से बहुत ज़्यादा बहस भी करी है और कई बार मुझे बहुत सारे कमेंट्स करती हैं तो उसमें ये उल्टा सीधा भी बोलती हैं, तो कोई बात नहीं, वो उनकी सोच है। कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई इंसान हमारी बराबरी नहीं कर सकता है, ठीक है। आ, इन्होंने ये भी बोला था, मेरे कोई सब्सक्राइबर हैं तो एडवोकेट जी हैं, तो उन्होंने उस दिन ये बोला था कि एक औरत हो के आप औरत का दुख नहीं समझती हो, तो उन्होंने बोला कि मेरा भी पति मर गया है, मैं इसकी तरह ड्रामा नहीं करती। तो मैं आप सबसे ये पूछना चाहती हूँ कि आपने कभी मुझे देखा कि मैं यूट्यूब पर कोई ड्रामा कर रही हूँ? देखो, ड्रामा करना उसे बोलते हैं कि हम अपने परिवार के बारे में कुछ गलत बोल रहे हों, हम अपनी, हम अपनी फैमिली की बुराइयाँ कर रहे हों। मुझे शायद यूट्यूब पे आए हुए एक या डेढ़ साल हो जाएगा, एक डेढ़ साल होने वाला होगा, एक साल तो हो ही चुका है। तो एक साल में कभी ऐसा हुआ कि मैंने अपनी फैमिली की बुराइयाँ करी हूँ या फिर मैंने अपने किसी नंद की, देवर की या फिर किसी की बुराइयाँ करी हो? मैं देखो इन सब चीज़ों में बिल्कुल बिलीव नहीं रखती हूँ। देखो, अगर हमें किसी को कुछ बोलना है ना तो हमें उसको उसके मुंह पे बोल देना चाहिए। मैं यहाँ पे आ, कोई भी बात का या कोई भी बात आप लोगों से शेयर करूँगी, देखो आप सिर्फ मुझे सुझाव दे सकते हो, मेरी जो प्रॉब्लम्स हैं या कुछ भी है तो आप उसको उसका आप है ना सोल्यूशन नहीं निकाल सकते। सोल्यूशन सिर्फ उसका मैं ही निकाल सकती हूँ, चाहे वो हम परिवार के साथ बैठ के निकालें या फिर कुछ भी हम आपस में बातचीत करके निकालें। तो इन्होंने काफ़ी सारे उल्टे सीधे कमेंट कर रखे थे। तो देखो परविंदर कौर जी, आप, मैंने उस दिन एक वीडियो डाली थी कि मैं अपने सास ससुर से कभी भी अपने खर्चे के लिए, अपने पर्सनल खर्चे के लिए पैसे नहीं लेती। तो देखो, मेरे जो सब्सक्राइबर हैं अगर मुझसे कोई सवाल पूछते हैं तो मुझे उसका आंसर देना पड़ता है। और देखो, मैं जिस चीज़ का, जो मेरे से रिलेटेड चीज़ होती है, मैं उसका आंसर हमेशा देती हूँ। आप में से बहुत सारे लोग बहुत सारे सवाल पूछते हैं, लेकिन जब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इसका, इस सवाल का आंसर नहीं देना चाहिए तो मैं नहीं देती। देखो, हर किसी की लाइफ में ना कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो वो चाह कर भी उन चीज़ों का, मैं पहले भी अपने व्लॉग्स में ये चीज़ बोल चुकी हूँ कि अगर मेरे से रिलेटेड, मेरे बच्चों से रिलेटेड एंड मेरे भाई बहनों से रिलेटेड या कोई भी वैसी सवाल होगा तो मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगी। लेकिन देखो, अदर कोई पर्सन है, अगर आप उससे रिलेटेड कोई सवाल पूछते हो तो मैं उसका आंसर नहीं दे दे सकती, क्योंकि देखो सबकी अपनी लाइफ होती है और मैं किसी की लाइफ में इंटरफेयर नहीं कर सकती। देखो, मैं यूट्यूब पे आई हूँ तो ये मेरी पर्सनल चॉइस है। अगर कोई यूट्यूब पर नहीं आना चाहता है, मेरे व्लॉग्स में नहीं आना चाहता है, आप जो पूछते हैं इस तरीके के सवाल वो समझ गए होंगे कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ। तो मैं देखो उनको नहीं ला सकती हूँ, ये मेरी ये मेरा चैनल है, मैं देखो यहाँ पे काम करके दिखाती हूँ। मेरे को, मुझे ऐसा लगता है या फिर जो मेरे व्लॉग्स में आना चाहते हैं मैं उनको सबको लेके आती हूँ। और परविंदर कौर जी ने बोला है कि ये क्या करती है, पता नहीं बहुत सारे इन्होंने कमेंट कर रखे थे मुझे, बहुत सारे। तो देखो डियर, मैं जो मेरी लाइफ है, मैंने अपनी लाइफ में इतने सारे स्ट्रगल की हैं, वो मैं आप लोगों के साथ, मैं अपनी फैमिली के साथ इसलिए शेयर करती हूँ। पता है क्या होता है, कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे जो हम चीज़ें फेस कर रहे हैं ना, हमारी जैसी चीज़ें बहुत सारे लोग फेस कर रहे होते हैं, लेकिन वो अपनी लाइफ से हार मान जाते हैं। लेकिन एक दूसरे को देख के ना इंसान में हिम्मत आती है, समझे आप, हिम्मत आती है। और मुझे ऐसा लगता है कि मेरी वीडियोस को देख के काफ़ी सारे लोगों में हिम्मत आती है, काफ़ी सारे लोग अपनी लाइफ को दोबारा से जीना सीख रहे हैं। मुझे इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा अपने आप पे प्राउड है कि मुझे देख के ना बहुत सारे लोग अपनी लाइफ को आगे जीना सीख रहे हैं। काफ़ी सारे लोग मुझसे इंस्टा पे बात करते हैं, इंस्टा पे बात करने के बाद पता है एक लंबी सांस लेके पता है मुझसे क्या बोलते हैं कि रिया जी आपसे बात करने के बाद ऐसा लगता है कि हमें कोई दुख है ही नहीं। तो पता है आप समझ सकते हो कि ये कितनी बड़ी बात होती है। आपको शायद मेरी चीज़ें फालतू लगती होंगी या फिर शायद बकवास लगती हैं, आपने ये भी वर्ड्स लिखे थे, आपको बकवास लगती होंगी, क्योंकि देखो पता है मैंने कई जगह ये चीज़ें सुनी है कि एक औरत ही औरत की दुश्मन होती है, पता है, लेकिन ऐसा है भी। कई जगह ऐसा होता है कि बहुत सारी लेडीज़ ऐसी होती है जो औरत को औरत सपोर्ट करती है, बट बहुत जगह ऐसा होता है कि औरत ही औरत की दुश्मन होती है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। परविंदर जी, अगर आपने उस दिन कमेंट में लिखा था कि आपके हस्बैंड, मेरा हस्बैंड भी मर गया है, तो देखो भाई जिसके साथ ये सिचुएशन घटती है तो उसको ना दूसरे की प्रॉब्लम भी समझनी चाहिए, दूसरे की परेशानी को भी समझना चाहिए कि ये अपना लाइफ पार्टनर जाने के बाद दूसरे इंसान पे क्या चीज़ें बीतती हैं, अगर आप उस चीज़ को फेस कर रहे हो तो। और मेरे लिए बहुत ज़्यादा गर्व की बात है अगर मेरी चीज़ों से किसी को कुछ सीखने को मिलता है, मैं हमेशा वही चीज़ व्लॉग्स में शेयर करती हूँ जिससे शायद कुछ लोग कुछ कुछ सीख पाएँ। अगर कुछ लोग अपना माइंड फ्रेश करने के लिए यूट्यूब पर आते हैं, बहुत सबकी लाइफ में टेंशन है, सबकी लाइफ में दुख है, किसी की लाइफ में कैसा दुख है, किसी की लाइफ में कैसा दुख है, लेकिन अगर कोई किसी की लाइफ से रिलेटेड कोई चीज़ देखता है या फिर कुछ देखता है, लेकिन वो ये देखता है कि इसकी लाइफ में इतने सारे स्ट्रगल है, इतनी सारी टेंशन है, लेकिन फिर भी ये अपने लाइफ को आगे लेके जा रहा है, वो भी हंसी खुशी, तो इससे ना हमें कुछ सीख सीखने को मिलती है। ऐसा नहीं है कि मेरे से अगर लोग सीख रहे हैं तो मैं भी बहुत सारे लोगों से बहुत चीज़ें सीख रही हूँ। मैंने 10-12 सालों में बहुत सारे लोगों से बहुत चीज़ें सीखी हैं और अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं। तो आप है ना इस तरीके से कमेंट मत करिए और प्लीज़ मैं, मेरे जो सब्सक्राइबर हैं मेरे लिए आप लोग किसी से भी बहस मत कर, बहस मत किया करिए, क्योंकि देखो कोई इंसान अगर जैसा है ना, हम उसकी सोच को कभी भी नहीं बदल सकते हैं। तो मैं ये चीज़ अपने ब्लॉग्स में पहले भी बोल चुकी हूँ, जो जैसा है वो वैसा ही रहेगा। हम अच्छे हैं तो हम चाह कर भी बुरे नहीं बन सकते, और कोई बुरा है तो हम उसको कितना भी समझा लें, वो चाह कर भी एक दूसरे की परेशानी को नहीं समझ सकता है। तो मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात है कि मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर मुझे देख के अपनी लाइफ को जीना सीख रहे हैं। कितने सारे लोग मुझसे यूट्यूब पर कमेंट करते हैं, काफ़ी सारे लोग मुझसे इंस्टा पे बात करते हैं, इंस्टा पे अपनी परेशानियाँ शेयर करते हैं।
पता है क्या, इंसान अपनी परेशानियाँ, प्रॉब्लम्स उसी से शेयर करता है, उसको लगता है कि ये हमारी परेशानियों को सुन रहा है और शायद इसके लिए ये इसका कोई हल बताएगा। देखो, मेरी लाइफ में अगर कोई परेशानी है, मैं आप लोगों के साथ कुछ शेयर करती हूँ तो आप मेरी परेशानी को कम नहीं कर सकते हो। सिर्फ एक आ, कहते हैं ना, आप मुझे धैर्य दे सकते हो या मुझे समझा सकते हो, कुछ अच्छी बातें बता सकते हो। उससे क्या होगा, मेरे अंदर ना एक मेरे अंदर एक पॉजिटिव वाइब्स आती है कि हाँ, मुझे उसने ये बोला था कि आगे चल के अच्छा होगा। तो इससे ना हमें ना एक हिम्मत आती है। तो बस मेरे व्लॉग्स देखने से भी बहुत सारे लोगों में हिम्मत आती है, तो इसलिए मैं व्लॉग्स बनाती हूँ। परविंदर कौर जी आपके लिए है। और बहुत सारे लोग मुझसे ये बोलते हैं कि बुढ़िया हो गई है और इस इस तरीके के कपड़े पहन के दिखाती है। तो देखो, शायद मैं बुढ़िया हुई हूँ या नहीं हुई हूँ, देखो मुझे नहीं पता। आज से कुछ साल पहले जब मेरी जब मेरी शादी हुई थी, मेरे हस्बैंड ख़त्म हुए थे और मेरी परी तीन हाँ डेढ़ साल की थी और मेरे पेट में शौर्य चार महीने का, तो ये वर्ड ही मेरे को भी, मेरे को किसी पर्सन ने बोले थे कि बुढ़िया हो गई है। तो देखो, मैं तो आज से <laughs> दस बारह साल पहले भी बुढ़िया थी और आज भी मैं बुढ़िया ही हूँ, ठीक है। और अगर मैं बुढ़िया हूँ या ना हूँ तो देखो आगे चल के बुढ़ा तो होना ही है सबको, कोई हमेशा एक ही काया में नहीं रहने वाला है। देखो, ये शकल सूरत है, ये ऊपर से चमड़ी चढ़ी हुई है, लेकिन जो अंदर की बॉडी है वो सबकी एक जैसी है, कंकाल, ठीक है ना। तो बुढ़िया हूँ या फिर जवान रहूँ या फिर कुछ भी हो, देखो ये जो काया है ये एक ना एक दिन मिट्टी में मिल जाएगी। और एक दिन मैं अगर यूँ कहूँ कि मैं बहुत ज़्यादा सुंदर हूँ या ये हूँ तो ऐसा नहीं है। एक टाइम ऐसा आएगा कि हम लोग बुढ़िया हो जाएंगे, हमारी झुर्रियाँ पड़ जाएंगी, हमारा जो फेस है वो लटक जाएगा, ये सबके साथ होनी है। तो आप मुझे ये सब चीज़ें मत समझाइए, ठीक है ना। एंड और कुछ कमेंट्स मेरे को ऐसे भी आते हैं, आप लोग सोचते होंगे मुझे इन कमेंट्सों से दुख होता है, तो बिल्कुल भी दुख नहीं होता है, क्योंकि ये सब चीज़ें ना मैं बहुत टाइम से फेस करते हुए आ रही हूँ, बहुत टाइम से। जो आपकी रिया है ना, तो रिया ने दस बारह साल ऐसे ही नहीं काटे हैं, बहुत सारे लोगों की बहुत सारी चीज़ें सुनी है। ये तो शायद यूट्यूब पे तो लोग बहुत कम चीज़ें बोलते हैं, मैंने तो फेस टू फेस सुनी है चीज़ें, तो मुझे इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन हाँ, मैं इन कमेंटों के जवाब इसलिए देती हूँ क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ चीज़ों के जवाब देना सच में बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर आप सुनते रहोगे सुनते रहोगे तो इंसान सामने वाला आपको सुनाता रहेगा सुनाता रहेगा, तो इसलिए कभी-कभी जवाब दे देना चाहिए। सो, इन्होंने मेरे से बोला है कि पति के मरने के बाद बड़ी मौज है। हाँ जी, बिल्कुल मौज है, आप भी ले सकते हो ऐसी मौज, अगर हमारी मौज है तो आप भी इस तरीके की मौज ले सकते हो कि भाई एक इंस एक लड़की के ऊपर डबल जिम्मेदारी है, ठीक है। एक लड़की को, एक लड़की ने अपनी सारी इच्छाएं ख़त्म कर दी हैं, अपनी सारी इच्छाएं मार दी इक्कीस साल की एज में महज, ठीक है ना।
और 21 साल की एज क्यों कहूँ मैं तो शायद आठ साल की थी तभी मेरी मम्मी ख़त्म हो गई थी। आठ साल की, मुझे खुद भी पक्का याद नहीं है, मेरे पापा को भी ये चीज़ याद नहीं थी कि मैं आठ की थी उस टाइम पे या नौ की थी। सब लोग बोलते हैं आठ की थी तो आठ साल के, आठ नौ साल के बच्चे को क्या पता होगा कितनी एज थी, कितनी नहीं थी। तो मुझे खुद भी नहीं पता कि मैं उस टाइम पे सब लोग आठ बोलते हैं तो इसलिए मेरे को आठ साल का पता है। उस टाइम पे मेरे भाई बहन छोटे छोटे थे तो जब बच्चा छोटा होता है तो उस टाइम पे आप समझते हो खेलना कूदना, लेकिन उस टाइम पे मेरे हाथ में बेलन था, चिमटा था, क्योंकि खाने बनाने की टेंशन थी। मेरे अंदर शुरू से ही ना पता नहीं क्यों, मुझे नहीं पता है, शुरू से ही मेरे अंदर ना अपने आप ही मेच्योरिटी आती रही। कहते हैं ना जैसे जैसे आपके ऊपर है ना कोई परेशानी आती है ना तो भगवान आपको ना मेच्योरिटी भी अपने आप देता रहता है। लेकिन हाँ, मन में कहीं ना कहीं एक आस थी कि चलो शादी होने के बाद सब कुछ अच्छा होगा, सब चीज़ अच्छी मिलेगी, लेकिन भगवान को शायद कुछ और ही मंजूर था। और मैं शायद बेवकूफ़ हूँ, आपके बहुत सा बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर हैं जो मुझसे बोलते हैं पागल है, मेंटल है, बेवकूफ़ है। कोई बात नहीं, मैं बेवकूफ़ सही हूँ, ठीक है, मैं बेवकूफ़ हूँ, पागल हूँ, कोई नहीं, लेकिन अपनी घर गृहस्थी तो अच्छे से चला के लेके जा रही हूँ ना मैं। आ, मैंने इतनी पागलपंती तो दिखाई कि मैंने अपनी फैमिली के बारे में सोचा, मैंने अपने बच्चों के बारे में सोचा उस छोटी सी एज में। आजकल मैं देखती हूँ इक्कीस बाईस साल की जो लड़कियाँ होती हैं उनमें बिल्कुल बच्चों जैसा दिमाग होता है। बहुत सी लड़कियाँ ऐसी होती हैं जिनमें बहुत ज़्यादा मेच्योरिटी होती है। तो मैंने चलो इतनी पागलपंती तो दिखाई कि उस उस टाइम पे, उस एज में मैंने अपनी फैमिली के, दोनों फैमिली के बारे में सोचा एंड अपने बच्चों के बारे में सोचा जो एक पेट में था और एक छोटी सी नन्ही सी प्यारी सी परी थी। और आज देखो जो शौर्य है वो मेरे पेट में था और आज इतने बड़े बड़े मैंने बच्चे कर लिए, तो कोई बात नहीं, थोड़ी सी पागलपंती ठीक रहती है। कभी कभी जो हमारी पागलपंती है ना वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छी साबित होती है। तो मेरे लिए तो पागलपंती ठीक है, आपके लिए पागलपंती होगी, लेकिन मेरे लिए मेरी ये पागलपंती बिल्कुल ठीक हैगी। एंड एक कमेंट मुझे ये आया था, जो ये दिखती है वो ये है नहीं। तो अच्छा जी <laughs> तो मैं दिखती रिया हूँ और हूँ क्या ऐश्वर्या राय। <laughs> सो भाई आप लोग जब कमेंट करते हो तो थोड़ा सोच समझ के किया करिए, जो मैं दिखती हूँ वही मैं हूँ। ये चीज़ मैं पहले भी अपने व्लॉग्स में बोल चुकी हूँ कि मुझे जो चीज़ें बोलनी होती हैं वो मैं क्लियर बोलती हूँ, चाहे आपको बुरी लगे या भली लगे, ठीक है। और ये चीज़ मेरे घर में सबको पता है, चाहे मेरी भाभी हो या भाई हो या फिर आ, मेरे सास हो या ससुर हो, अगर मुझे किसी की भी कोई भी बात बुरी लगती है तो मैं उसे मुंह पे बोलती हूँ, पीछे से नहीं बोलती मैं। पीछे से मैं किसी की बुराई नहीं करती। पीछे से बुराई करने से क्या फ़ायदा है? अगर आपको किसी का कोई काम गलत लग रहा है तो उसके मुँह पे बोलिए, पीछे से मत बोलिए, ठीक है ना।
और <laughs> एक कमेंट ये आया था कि जितना तू अपने फ़ैशन पे ध्यान देती है ना, इससे अच्छा तो तू अपने बच्चों पे ध्यान देने का। क्या करना है बच्चों पे ध्यान दे के? इतने दिनों से बच्चों पे ध्यान दे रही हूँ और या फिर अब आप हो गई हैं ध्यान देने के लिए, हो गई हैं या हो गए हैं, आप हो गए हैं ध्यान देने के लिए, तो मैं क्या करूँगी बच्चों पे ध्यान दे के? आप हैं तो इतनी, आप इतना मेरे बच्चों के बारे में सोच रहे हो कि भाई बच्चों पे ध्यान देना चाहिए, तो मेरे को बच्चों पे ध्यान दे के क्या करना है? एक चीज़ बताओ, आप हो तो शायद आप बच्चों की वेल विशर हो, आप बच मेरे ख्याल से मेरे में इतनी कमियाँ निकालते हो और बच्चों के बारे में इतना सोचते हो, बच्चों का खर्चा चलाते हो, आके बच्चों को खाने पीने की चीज़ें दिलाते हो, जो भी कोई हो आप, तो आप सोचने के लिए हो तो मुझे फिर बच्चों की टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। काफ़ी सारे कमेंट मुझे ऐसे आते रहते हैं, लेकिन पता है मैं इनका हंस के रिप्लाई इसलिए करती हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि आप कितना भी अच्छा काम कर लो, लेकिन जिसको आपको <laughs> आप में से बुराइयाँ निकालनी है तो वो कहीं ना कहीं से आप में से बुराइयाँ निकाल ही लेगा। तो बस वही चीज़ें मैं बोलती हूँ कि मेरी लाइफ भी कोई कम स्ट्रगल वाली नहीं है। काफ़ी लोग मुझसे अपनी प्रॉब्लम शेयर करते हैं, बोलते हैं कि दी हमारी लाइफ में ये सब चीज़ें हैं, हमारी लाइफ में ये सब चीज़ें हैं। ऐसा नहीं है कि यूट्यूब पर ही मुझे लोग आके बैड कमेंट करते हैं, क्या पता ये मेरे जान पहचान के ही हों। हो सकता है कि यहाँ पे फेक आइडिया बना के मुझे अपनी भड़ास निकालते हो, <laughs> फेक आइडिया बना के मुझसे भड़ास निकालते हो, क्योंकि सामने तो बोल नहीं सकते, तो इसलिए फेक आईडी बना के भड़ास निकालते हो। तो कोई नहीं भैया, आप अपना दिल ठंडा करिए मुझ पर भड़ास निकाल निकाल के। और ये वही लोग होते हैं जो आपकी बराबरी नहीं कर सकते हैं किसी भी चीज़ में, तो क्या करते हैं, आपको नीचा गिराते हैं। तो मैं अपने सभी जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो अपनी बहुत सारी प्रॉब्लम्स में से शेयर करते हैं, मैं हमेशा यही चीज़ बोलती हूँ कि रिया की लाइफ भी बहुत सरल नहीं थी, ना ही सीधी थी। रिया ने भी बहुत सारी चीज़ें फेस करी हैं, तब मैं यहाँ तक आई हूँ। मैं वो सब चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती हूँ, क्योंकि देखो कहते हैं हमेशा, मेरे पापा का कहना हमेशा ये था कि बुरे टाइम को भूल जाना चाहिए और अच्छे टाइम को याद रखना चाहिए। अगर आप अच्छी चीज़ों को सोचोगे तो आपके साथ अच्छा होगा, और अगर आप जितना बुरी चीज़ों के बारे में सोचोगे उतना ही आपके साथ बुरा होगा। तो देखो ये इंसान का आना जाना ये भगवान के हाथ में है, भगवान के हाथ में भी नहीं है, किसी के हाथ में नहीं। जो कुदरत ने लिख दिया है, जब आप इस धरती पे आए हो ना तो आपका जाना आना सब उसी टाइम पे तय हो जाता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में कम सोचा करिए। देखो सोचने के लिए दुनिया बैठी हुई है, बहुत सारे, देखो मेरे में कितनी सारी बुराइयाँ निकालते तो रहते हैं, तो सोचने के लिए दुनिया बैठी हुई है। आ, सोचने का जो ठेका है वो आप दुनिया को दे दीजिए। किसी टाइम पे मेरे हस्बैंड जब गए थे उस टाइम मैं तो अपने परेशानी में गुम थी, लेकिन बहुत सारे लोग मेरी लाइफ में उस टाइम पे ऐसे, आज भी वो मुझे ध्यान है, या बोल रहे थे अरे इसका पैर ठीक नहीं है, अरे इसकी शादी होने के बाद ही ऐसा क्यों हुआ, शादी से पहले ऐसा क्यों नहीं हुआ। तो देखो देखो, कहते हैं कि आपका जो बुरा वक्त है वो कट जाता है, लेकिन बुरे वक्त में कौन किस तरीके की बातें कर रहा है वो आपके दिमाग से कभी भी नहीं निकलती हैं। तो मैं देखो हमेशा यही चीज़ बोलना चाहती हूँ, ये सब चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती हैं, किसी के हाथ में भी नहीं होती हैं, ठीक है। चलो भाई हमारा पैर ख़राब है या फिर मैं कह रही हूँ हमारी किस्मत ख़राब है, कुछ भी हो, ठीक है। लेकिन लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी लड़की की शादी नहीं होती, उससे पहले कभी किसी लड़के को कुछ हो जाता है तो क्या होता है, तो माँ-बाप की किस्मत ख़राब होती है। तो पता है लोगों की सोच का हम कुछ नहीं कर सकते हैं, उनके मुंह में जो आता है वो वो बोल देते हैं, ठीक है। उन्हें ये नहीं पता कि हमारे इस वर्ड को बोलने से किसी के दिल पे क्या बीत रही है, क्या नहीं, इसका जो उसके माइंड पे क्या फ़र्क पड़ रहा है, क्या नहीं पड़ रहा है। बहुत सारी चीज़ें मैंने ऐसी फेस करी हैं। तो मैं तो हमेशा ये बोलूँगी, जो इंसान अगर आपके बारे में कुछ गलत बोल रहा है तो उसको इग्नोर करिए, ठीक है ना, और अपनी लाइफ को अच्छे से इंजॉय करिए। लाइफ सिर्फ एक बार मिलती है, कुछ टाइम बाद जब आपकी लाइफ बीतने लगेगी ना, जब आप बुढ़ापे की ओर कदम रखने लगेंगे, तो सिर्फ आपको यही दुख रहेगा कि आपने अपनी लाइफ में कभी खुश, आप अपनी लाइफ में कभी खुशी नहीं हुए। तो काफ़ी सारे लोग मुझसे हमेशा इस चीज़ के लिए और ज़्यादा मोटिवेट होते हैं, वो बोलते हैं कि दी आपकी लाइफ में इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं, उसके बाद भी आप खुश रहते हो। डियर देखो, मुझे खुश रहना पड़ता है। कई लोग यूट्यूब पे ये भी कमेंट करते हैं, देखो ज़रा कितना खुश रहती है, कितना। यूट्यूब पे तो छोड़िए आप, मेरी पर्सनल लाइफ में भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि देखो इसको गम नहीं है, देखो भाई गम है तो क्या करें, हम सारे दिन बैठ के रोएं। भैया आपको गम होगा, आपने नदी नाले कुएं भर दिए होंगे रो रो के, ठीक है, तो मैं तो ऐसा नहीं कर सकती, ठीक है। गम होता है वो दिखाया नहीं जाता है, ठीक है, कि हमें गम है भाई, हमें गम है, या मैं गाना गा लूँ या फिर अपने गले में नेम प्लेट टांग लूँ कि भाई हमें गम है। गम हो या आपको दुख हो, लेकिन आपके साथ जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं उनको फेस करते करते आपको सारे काम करने पड़ते हैं। आपको बच्चों को भी देखना पड़ता है, आपको फैमिली को भी देखना पड़ता है, आपको कमाना भी पड़ता है, आपको खाना भी पड़ता है, सारे काम करने पड़ते हैं। अगर आप गम को लिए लिए बैठे रहोगे तो आपका पेट नहीं भरेगा और ना ही आपकी फैमिली चलेगी। तो बस मैं यही चीज़ बोलना चाहती हूँ। बहुत सारे मुझे इस तरीके के कमेंट आते हैं तो मैं उनसे बोलूँगी कि भैया ऐसा करो, आप लोग है ना जितने कमेंट करने हैं एक दिन मुझ पे कर लो सारे, ठीक है। क्या-क्या बुराइयां हैं मैं सुधार लेती हूँ अपनी बुराइयों को। मुझ मुझमें तो पता नहीं लोगों को क्या-क्या बुराइयां नज़र आती हैं, चाहे मैं कुछ भी कर लूँ या कैसा भी कर लूँ, मुझ में लोगों को बुराइयां नज़र आती हैं। पर कोई नहीं, सबकी अपनी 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 नज़र होती है कि उनको मेरे में बहुत बुराइयां नज़र आती हैं। तो चलिए इस ब्लॉग का मैं एंड करती हूँ, उसके बाद आप लोगों से बाद में मिलती हूँ, ठीक है ना।